नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन Video में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो भाई जम्मू कश्मीर से एक और बहुत ही ज़बरदस्त Video आ गया है भाई, और ये ऐसा Video है कि मतलब मैं आपको क्या बताऊं, पाकिस्तानी इसे देखकर और जलेंगे भुनेंगे। पाकिस्तानियों का प्रोपेगेंडा कश्मीर को लेकर जो चल रहा है वो और कमज़ोर हो जाएगा और पूरी दुनिया इस Video को देखेगी और कहेगी कि वाकई भारत के जम्मू कश्मीर में हो क्या रहा है। और ये Video है कश्मीर अहेड नाम का चैनल है, इसका लिंक मैंने दिया हुआ है। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कश्मीर अहेड वाले, आप लोग जाइए और उनको सपोर्ट करिए भाई। भारत के पक्ष को मजबूत कर रहे हैं, भारत की चीज दिखा रहे हैं, जम्मू कश्मीर में होने वाली डेवलपमेंट दिखा रहे हैं, जम्मू कश्मीर में होने वाले बदलाव दिखा रहे हैं। तो हम सब भारतीयों का ये बनता है कि जाकर ऐसे चैनल को सपोर्ट किया जाए। तो आप लोग मेरी बात मानिए और जाइए कश्मीर अहेड को सपोर्ट करिए, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं वो लोग। तो इनका एक Video है, a journey of excellence experience at DMT Baramulla. मतलब ये मेडिकल कॉलेज है, डीएमटी मेडिकल कॉलेज बारामूला, और ये कॉलेज बना है साल 2018 में। आप समझ रहे हैं, 2018 में बना है, मोदी सरकार के आने के बाद बना है और बड़ा जबरदस्त हो गया है। फैसिलिटीज बड़ी जबरदस्त हैं, बिल्डिंग बड़ी जबरदस्त है, स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स भी पढ़ रहे हैं, देश के दूसरे हिस्सों से भाई आके स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो नीट के जरिए, क्योंकि इसमें एग्जाम जो आपकी एंट्रेंस होती है वो नीट का एग्जाम होती है, ऑल इंडिया लेवल पे होती है नीट का एग्जाम। तो वो चाहे जम्मू कश्मीर के बच्चे नीट का एग्जाम दे रहे हो, अगर उनको मिल गया दिल्ली का कॉलेज तो वो दिल्ली आके उनको पढ़ना है, या उनको तमिलनाडु का कॉलेज मिल गया तो वो भी जाके वहाँ पढ़ सकते हैं, यूपी का कॉलेज मिल गया तो वो भी पढ़ते हैं, या यूपी से कोई उठ के आ गया उसको कॉलेज मिला जी, जम्मू कश्मीर का कॉलेज मिल गया तो वहाँ पर आपको जाकर पढ़ना है। तो ये डीएमटी बारामूला है, मेडिकल कॉलेज है, अस्पताल है और भी बहुत सारी चीज़ें, मैं आपको इसकी सारी डिटेल दूंगा। पहले Video देखते हैं।
I am Sandeep Chaturvedi from Rajasthan Karauli and I am a student of MBBS first year in GMC Baramulla, Jammu and Kashmir. आज हमारा क्या है कि फर्स्ट क्लास बायोकेमिस्ट्री की है, उसके बाद फिजियोलॉजी की है, उसके बाद हमारी एनाटॉमी क्लास है। तो मतलब दस बजे से हमारी एक बजे तक क्लासेस होती हैं और फैकल्टीज़ यहाँ पे बोर्ड से पीपीटी से मतलब फुल डिटेल एक्सप्लेन करती हैं, कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करती हैं। और उसके बाद में हमारा दो से चार प्रैक्टिकल होता है। प्रैक्टिकल हिस्टो का होता है, डाइसेक्शन होता है और ऑस्टियोलॉजी का होता है, बायोकेम का होता है, फिजियोलॉजी का प्रैक्टिकल होते हैं, क्लिनिकल केसेस बताए जाते हैं और एकदम डिटेल में बताया जाता है हमें और क्लिनिकल कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करके लाइव एग्जांपल देके बताते हैं।
और यहाँ
तो भैया इतनी देर के वीडियो में दो बातें जो सबसे खास मुझे नजर आई, मतलब बिल्डिंग तो बहुत अच्छी है ही, क्लासरूम्स आपने देख लिए बिल्कुल अच्छे हैं। दो बातें जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बेसिकली पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा को तोड़ने के लिए, जो पाकिस्तानी ये प्रोपेगेंडा करते हैं कि भारत में मुसलमानों पर बड़ा जुल्म होता है। आपने देखे कितने मुसलमान बच्चियां यहां पढ़ रही हैं और इनमें मुसलमान बच्चे भी होंगे, जम्मू कश्मीर के बच्चे बच्चियां भी हैं इसमें। पढ़ाने वाली टीचर आपने देखी, उसने हिजाब पहन रखा है, यानी कि वो एक मुसल-, मुस्लिम टीचर है और मोस्ट प्रोबेबली वो वहीं जम्मू कश्मीर की होगी। तो भारत तो छोड़ो, आप जब कहते हो ना कि जम्मू कश्मीर में भी जुल्म होता है, यह होता है, वो होता है, भारत में भी होता है, पूरा भारत जम्मू कश्मीर सहित जो है भारत के जम्मू कश्मीर से लेकर और कन्याकुमारी तक और इधर अरुणाचल से लेकर गुजरात तक मुसलमानों पर बड़ा जुल्म होता है जी। ये है वो जुल्म, आप देखिए ये वो जुल्म है, हम ये जुल्म करते हैं मुसलमानों पर। आंखें खोलिए आप लोग।
जो फैकल्टी मेंबर्स हैं काफ़ी सपोर्टिव हैं और हेल्पफुल हेल्पफुल हैं। यहाँ का जो करिकुलम है, यहाँ का मैनेजमेंट है, यहाँ का टेस्ट है और रिवीजन है जो करवाते हैं टाइम टू टाइम, और टेस्ट टेस्ट बहुत ज़्यादा करते हैं। मतलब कोई भी चीज़ हो उसका टेस्ट लिया, कोई भी चैप्टर है टेस्ट के थ्रू उसका रिजल्ट भी डिक्लेयर करते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू इंफॉर्मेशन वगैरह आती रहती है।
I'm really grateful for this college to God because in this college we are being provided best class faculty and best class infrastructure, which provides us quality medic medical education at the comfort of our homes.
नए मेडिकल कॉलेजेस जो स्टार्ट हो गए हैं अंडर प्रधानमंत्री डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो हमारे यहाँ बारामूला डिस्ट्रिक्ट में अभी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामूला, जिसकी लेइंग स्टोन हो गई थी 2016 में, और 2019 से पहला बैच ऑफ एमबीबीएस स्टूडेंट्स 100 स्टूडेंट्स का एडमिशन हो गया, और तब से लेके अभी तक 5 बैचेस हमारे पास आए हैं बच्चों के। और हम यहाँ पर बहुत ही उम्दा किस्म की तालीम देते हैं और यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत ही बेहतरीन है। और इसमें अभी नई मेडिकल कॉलेज की बिल्डिंग बन गए हैं, हॉस्टल्स बन गए हैं, जितने भी उनकी पढ़ाई के लिए classrooms, lecture halls, libraries, laboratories वो सारे हैं हमारे पास। और साथ साथ जितनी भी मशीनरी, इक्विपमेंट्स या जितनी भी चीज़ें एक मेडिकल कॉलेज में होनी चाहिए वो है।
जी हाँ, आपको दिखाइए जुल्म कश्मीर के लोगों पर।
और ये तो अभी शुरुआत है, मैं तो ऐसे कई सारे वीडियोस लेकर आने वाला हूं जो पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा को पूरी तरह नष्ट कर देंगे। अब पाकिस्तानियों में शर्म बची हो, आंखों में थोड़ा सा पानी हो आप में, तो इन वीडियोस को, इन चीज़ों को, इन खबरों को देखने के बाद भी अगर आप ये कहते हैं कि जी कश्मीर में बहुत जुल्म होता है, तो फिर इसका कोई इलाज नहीं। इसका इलाज वही है जो ऊपर वाला आपके साथ कर रहा है, भूखा मार रहा है आपको झूठी बातें बोलने के लिए, प्रोपेगेंडा करने के लिए, गलत बातें करने के लिए। झेलिए फिर, मैं इसको आपके रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से जोड़ रहा हूं, झेलिए फिर। अब ये जो डीएमटी कॉलेज है, ये कॉलेज 2018 में बना, जैसा कि आपने सुना भी, और ये 100 बच्चों को 100 एमबीबीएस डॉक्टर पर बैच ये तैयार कर रहा है। आप समझ रहे हैं ये कितनी बड़ी बात है, 100 एमबीबीएस बच्चे पर बैच ये कॉलेज तैयार कर रहा है। और ये सिर्फ कॉलेज नहीं है, ये सिर्फ कॉलेज नहीं है, यहां पर और भी डिपार्टमेंट्स हैं। एमबीबीएस की पढ़ाई तो की ही जाती है, इसके अलावा भी और कई डिपार्टमेंट्स हैं और कई पढ़ाई की जाती है। यहाँ पे आ, आपको पता है यहाँ पर 4000 पेशेंट्स रोज़ाना ओपीडी में आते हैं, समझ रहे हैं, और उनकी सारी फैसिलिटीज़ हैं, सारी चीज़ें हैं। तो ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। और ये डेवलपमेंट दिख रही है, आप मेरी बात समझिए, ये डेवलपमेंट दिख रही है। आपने बिल्डिंग देखी, वो बिल्डिंग एआई से बनाई हुई नहीं है, वो जो बिल्डिंग है वो एआई से बनाई हुई नहीं है <laughs> वो असलियत में बिल्डिंग है <laughs> वो असल बिल्डिंग है भाई साहब, असल बिल्डिंग है वो असल। इसमें आपको एक बच्चों का वार्ड भी है, इसमें आपका मैटरनिटी सेक्शन भी है। इसके अलावा इसमें आपको सिर्फ एमबीबीएस के अलावा इसमें आपको pre medical sorry paramedical courses भी कराए जाते हैं, इसमें नर्सिंग के कोर्सेज भी कराए जाते हैं। तो आप सोचिए कि अगर डेवलपमेंट नहीं हो रही होती तो क्या होता। अस्पताल अगर ये बना है 2018 से, 2019 से पढ़ाई भी इसमें चालू हो गई, रोगी देखे जाते हैं 4000 पर डे के हिसाब से, सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पर मौजूद हैं। और ये जिस जगह पे है, शायद ये बारामूला में है, तो ये श्रीनगर से नियर अबाउट मुझे लगता है कि 50 किलोमीटर की दूरी पर है बारामूला, 50 किलोमीटर। श्रीनगर में ऑलरेडी, चूंकि कैपिटल है जम्मू कश्मीर की, तो श्रीनगर में ऑलरेडी बहुत बड़े बड़े अस्पताल मौजूद हैं, बहुत बड़े बड़े।
तो ये बारामूला में बना है। तो यहाँ के जो इसके आसपास के जो इलाके हैं, मैप में आपको दिखा देता हूँ, श्रीनगर से 50 किलोमीटर करीब दूर है, और इसके जो आसपास के इलाके हैं वो इसको कैटर करेगा और कर रहा है, इनफैक्ट इनफैक्ट कर रहा है। तो जम्मू कश्मीर में जो हेल्थ फैसिलिटीज हैं वो वर्ल्ड लेवल की हेल्थ फैसिलिटीज, और धीरे धीरे उसको इतना और ज़्यादा डेवलप किया जा रहा है। आप देखिए जैसे वो अवंतीपुरा में भी एम्स बन रहा है, जम्मू का एम्स तो चालू हो गया, अवंतीपुरा का एम्स बन रहा है, और आने वाले साल दो साल में आप देखेंगे कि शायद अगले साल तक मुझे लगता है कंप्लीट हो जाएगा, या दो साल लगेंगे उसको कंप्लीट होने में, वो भी चालू हो जाएगा। तो अवंतीपुरा का जो एम्स है वो बहुत बड़े एरिया को कवर करेगा, और चूंकि एम्स बड़ा अस्पताल है, बहुत बड़ा अस्पताल है एम्स, तो वहां पर सुविधाएं भी सारी आपको बड़ी मिलेंगी। मतलब आपको दिल्ली आने की जरूरत नहीं है या श्रीनगर जाने की जरूरत नहीं है, आपको सारी सुविधाएं वहां पर मिलेंगी। तो पाकिस्तानियों, आंखें खोलो, सच्चाई देखो और सच को स्वीकार करो। जम्मू कश्मीर वो नहीं रहा जो 1947-48 में हुआ करता था। आज बहुत कुछ बदल गया है और कोई जुल्म नहीं होता, क्योंकि हमारे लिए जैसे बिहार एक स्टेट है, यूपी एक स्टेट है, एमपी एक स्टेट है, बाकी स्टेट्स हैं, वैसे ही जम्मू कश्मीर भी स्टेट है। जम्मू कश्मीर को वो हक नहीं मिले 75 ईयर से, तो इसलिए अब उसमें ज्यादा <coughs> चूंकि जम्मू कश्मीर को 75 ईयर से हक नहीं मिला, तो इसलिए अब वहां पर जो काम हो रहे हैं वो तेजी से किए जा रहे हैं, जिससे हम बाकी स्टेट के साथ कोप अप कर सकें। ऐसा नहीं कि बाकी कई स्टेट्स में डेवलपमेंट के काम और भी ज्यादा जरूरी हैं। कई लोग comment में करते हैं कि भाई सारा पैसा जम्मू कश्मीर को दिया जा रहा है, नहीं, ऐसी बात नहीं। जम्मू कश्मीर को भी दिया जा रहा है, बाकी स्टेट्स को भी दिया जा रहा है, बाकी जगह भी काम होता हुआ दिख रहा है आपको। भाई मुझे लगता है कि पिछले दस साल में देश भर में एम्स अस्पतालों की संख्या तो बढ़ी है ना, है कि नहीं? तो सारे जम्मू कश्मीर में तो आए नहीं है, वो दूसरे राज्यों में भी आए हैं, तो इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए। तो आप बताइए comment करके, और ये Video जरूर शेयर करिए पाकिस्तानियों के साथ, उनके मुंह पे ये Video मारना बहुत जरूरी है। जल्द मिलता हूं एक और नए Video के साथ। नमस्कार, जय हिंद।